Hello guys, welcome to Royal Intech. आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि kerb स्टोन्स कैसे लगाते हैं, इसका लेबर कॉस्ट कितना होता है और इसको मैनुअली लगाने में कितना टाइम जाता है। तो गाइस, हम सबको पता है कि kerb स्टोन्स क्यों यूज़ होते हैं। ये वेहिकुलर ट्रैफिक और पेडेस्ट्रियन ट्रैफिक को सेपरेट करने के लिए यूज़ होते हैं। ये अलग-अलग टाइप के होते हैं। हम लोग ने ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग में इसके बारे में पढ़ा है। सबसे इम्पॉर्टेंट स्टेप है लेवल मेंटेन करना। आप ये हरे कलर की डोरी देख रहे हो, इससे हम लोग लेवल मेंटेन करते हैं। एक ओर से दूसरी ओर तक हम लोग लेवल पाइप जो रहता है, जिसमें पानी भर के हम लोग लेवल करते हैं, उससे हम लोग लेवल सेट कर देते हैं और फिर ये डोरी बांधते हैं और फिर इसी के अकॉर्डिंग सारे kerb स्टोन्स हम लोग लगाते हैं। जैसा कि आप देख सकते हो, kerb स्टोन्स लगाने से पहले एक लेवल बेड तैयार करना बहुत ज़रूरी होता है। ये आप देख सकते हो, ये सीमेंट मोर्टार का बेड है। अगर आपकी एक्सकेवेशन बहुत ज़्यादा है, डेप्थ बहुत ज़्यादा है, तो आप इसके नीचे पीसीसी भी डाल सकते हो ताकि आपका काम इकोनॉमिकल रहे। आप देख सकते हो इस kerb में स्पॉलिंग हुई है, मतलब कि ये थोड़ा सी टूट गया है, ऐसा नहीं होना चाहिए। ये जो आप गैप देख रहे हो दो कर्ब्स के बीच में, ये गैप देना बहुत ज़रूरी है क्योंकि एक्सपांशन और कॉन्ट्रैक्शन होता है टेम्परेचर वेरिएशन की वजह से। अगर ये गैप नहीं देंगे तो क्रैक आने का डर रहता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो kerb stone यूज़ हो रहे हैं, इसकी साइज़ आधे मीटर की है, मतलब 50 सेंटीमीटर की है। एक स्टोन का वेट 45 केजीज़ का है। ये देखिए, इसका मोर्टार जो मिक्सिंग हो रहा है वो इस तरह होता है। सीमेंट में क्रश्ड सैंड को मिला के ये मोर्टार रेडी करते हैं। तो गाइस चलिए अब देखते हैं कि इसको कैसे फिट करते हैं बराबर एक अलाइनमेंट में। यहाँ पे जो मिस्त्री है ये बेड को रेडी कर रहा है सीमेंट मोर्टार से। यहाँ पे डेप्थ कम है इसीलिए सीमेंट मोर्टार यूज़ कर रहे हैं, पीसीसी यूज़ नहीं कर रहे हैं। इस तरह से ये बेड रेडी होता है। इस पिक में आप देख सकते हो kerb स्टोन्स कितने के पैकेट्स में आते हैं। अभी हम लोग लाइव देखेंगे कि कैसे kerb स्टोन को उठा के मैनुअली रखा जाता है। इसके लिए मशीन्स बहुत सारी अवेलेबल है, लेकिन यहाँ पे मैनुअली कर रहे हैं तो ऐसे भी कर सकते हैं आप। जैसा कि आप देख रहे हैं, टेप से डेप्थ को चेक किया जा रहा है और उसके बाद स्टोन को लगाएंगे। गाइज मैं अभी आपको बताता हूँ कि ये काम में लेबर रिक्वायरमेंट कितना लगता है। ये जो मैनुअल मेथड है इसमें अगर आपके पास एक मिस्त्री और दो लेबर है तो ये लोग दिन भर में मिलके 30 से 35 kerb स्टोन्स फिक्स कर सकते हैं। 30 से 35, ये याद रखिए। इस हिसाब से आप आपका लेबर कॉस्ट कैलकुलेट कर सकते हैं। अभी आप देखिए कि कैसे फिक्स करते हैं। इसमें नंबर ऑफ़ kerb स्टोन्स कितने रिक्वायरमेंट है ये भी निकालना आसान हो गया। अगर आपको आपकी लेंथ पता होगी kerb स्टोन की और टोटल लेंथ जितनी लंबाई में आपको लगाना है ये, तो लेंथ ऑफ kerb स्टोन से डिवाइड करके आप नंबर ऑफ kerb स्टोन्स निकाल सकते हो। आप देख सकते हो कि गैप कैसे मेंटेन किए हैं।
इस गैप को बाद में चारों तरफ से भर के ऊपर से सीमेंट की स्लरी डाल के पैक कर दिया जाता है। ये गैप देना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स, ये याद रखना। स्टो, फिर स्टोन को फिक्स करने के बाद उसको दोनों साइड से मोर्टार लगा के अच्छे से पोजीशन में फिक्स कर देते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। सो गाइज़, ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि सिविल इंजीनियरिंग से रिलेटेड वीडियोस हम लोग हमारे चैनल पर लाते रहते हैं। Thank you so much for watching.